सबसे पहले दोस्तों प्रॉब्लम के बारे में डिस्कस कर लेते हैं कि आपको क्या प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है oppo a17 का FRP bypass करने में, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आते हैं, वीएन रोम की वेबसाइट ओपन है। यहाँ पे देखिए गूगल क्विक सर्च बॉक्स है, मैं इस पर क्लिक करता हूँ, ठीक है। यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। गूगल का क्विक सर्च बॉक्स ओपन हो गया। अब प्रॉब्लम ये फेस करनी पड़ रही है कि जब इस माइक पे हम क्लिक करते हैं और बोलते हैं ओपन क्लोन फोन, तो क्लोन फोन जो ऐप है वो ओपन नहीं हो रहा है, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूं, माइक पे क्लिक करता हूं, ओपन क्लोन फोन, ठीक है। ये देखिए क्लोन फोन एप्लीकेशन ओपन ही नहीं हो रहा है, ठीक है। एक बार फिर से ट्राई करते हैं, ओपन क्लोन फोन, ये देखिए क्लोन फोन एप्लीकेशन ओपन नहीं हो रहा है, ठीक है। और इस मैटर में आपके बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं। तो दोस्तों आज की इस video में मैं आपको इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन बताऊंगा और साथ ही साथ oppo a17 का FRP bypass करने का सबसे लेटेस्ट तरीका इस video में आपको बताने वाला हूं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सौरभ और आप देख रहे हैं Perfect Mobile Solution. दोस्तों मेरे पास ये जो डिवाइस है ओप्पो ब्रांड की है और बैक साइड में आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे ओप्पो की ब्रांडिंग है। मॉडल नंबर मैंने आपको पहले ही बता दिया, मॉडल नंबर है oppo a17। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको कंफर्म कर देने वाला हूं कि मेरे पास ये जो डिवाइस है oppo a17, ये पूरी तरह से FRP lock है, यानी कि जीमेल आईडी लॉक है। तो यहां से मैं अपनी कंट्री इंडिया सेलेक्ट करूंगा, उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करूंगा, यहां से इस बॉक्स को चेक करूंगा, उसके बाद मैं सिंपल यहां नेक्स्ट पे क्लिक करूंगा। अब यहां देखिए दोस्तों, यहां पे ये मैसेज आ गया, कनेक्ट टू वाईफाई वाले ऑप्शन पे है। अगर इस ऑप्शन को हम ऊपर से स्किप करते हैं तो यहाँ पे देखिए ये मैसेज आ गया। इस मैसेज का मतलब ये हुआ दोस्तों कि आप अपने डिवाइस को किसी वाईफाई से कनेक्ट करें, क्योंकि डिवाइस में नेट का चलना जरूरी है। तो यहाँ पे डिवाइस को मैंने वाईफाई से कनेक्ट किया, डिवाइस कनेक्ट हो गई, कनेक्टेड। अब यहाँ से कर देंगे नेक्स्ट। कुछ सेकंड वेट करिए, आपको पूरी तरह कंफर्म हो जाएगा कि मेरे पास ये जो डिवाइस है oppo a17, ये पूरी तरह से FRP lock है, यानी कि जीमेल आईडी लॉक है। ध्यान दीजिए, क्लोन फोन एप्लीकेशन आपके डिवाइस में ओपन नहीं हो रहा है और इसके लिए बहुत सारे कमेंट्स आपके पास आ रहे हैं। सबसे लेटेस्ट तरीका बताऊंगा और आप घर बैठे बैठे विदाउट pc विदाउट laptop बिल्कुल फ्री में अपने oppo a17 का FRP bypass कर पाएंगे। यहां से सिंपल हम डोंट कॉपी पे क्लिक करेंगे और ये देखिए दोस्तों, ये प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ती है जब आपकी डिवाइस FRP lock होती है। डिवाइस का FRP bypass करने के लिए यहाँ आपके पास एक ऑप्शन है ड्रा अनलॉक पैटर्न, यानी कि आपको ये पैटर्न ड्रॉ करना होगा। तो दोस्तों ये जो पैटर्न है, पैटर्न हमें नहीं पता है। ध्यान दीजिए पैटर्न की जगह पे पिन या पासवर्ड भी हो सकता है। चूंकि पैटर्न का ऑप्शन है और पैटर्न हमें नहीं पता है तो इस ऑप्शन को हम ऊपर से यहाँ से कैंसिल करेंगे। और अब देखिएगा, अब यहाँ पे लिख के आएगा वेरीफाई योर अकाउंट, यानी कि आगे चल के डिवाइस का FRP bypass करने के लिए हमें इसी डिवाइस का जीमेल आईडी वेरीफाई करना होगा। आप देख सकते हैं। ओके, तो अब तो कंफर्म हो गया कि डिवाइस हमारी FRP lock है। अब ध्यान से देखिए कैसे इसका FRP bypass करना है। सबसे पहले आप यहां से बैक चले आएंगे दोस्तों कनेक्ट टू वाईफाई वाले ऑप्शन पे, यानी कि जहां पे आपने डिवाइस को वाईफाई से कनेक्ट किया था। ओके, यहां पे देख सकते हैं डिवाइस को मैंने वाईफाई से कनेक्ट किया हुआ है। सिंपल इस नेटवर्क पे क्लिक करेंगे, उसके बाद ऊपर की तरफ वाईफाई क्यूआर कोड है, इस पे क्लिक करेंगे, उसके बाद नियर बाई पे क्लिक करेंगे। नियर बाई के बाद आपको सिंपल टर्न ऑन पे क्लिक करना है। टर्न ऑन के बाद नीड हेल्प शेयरिंग का ऑप्शन है, आप इस ऑप्शन पे क्लिक करें।
कुछ सेकंड वेट करें, ऊपर की तरफ थ्री डॉट दिखेगा, आपको सिंपल थ्री डॉट पे क्लिक करना है। ओके, ये रहा थ्री डॉट, आप सिंपल थ्री डॉट पे क्लिक करें। उसके बाद शेयर आर्टिकल पे क्लिक करें। शेयर आर्टिकल पे क्लिक करते ही शेयर के ये सारे ऑप्शन दिखेंगे। यहाँ पे दोस्तों अगर आप देखेंगे तो आपको दिखेगा ये मैसेज, आप सिंपल मैसेज पे क्लिक करिए। मैसेज पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको न्यू मैसेज पे क्लिक करना है। न्यू मैसेज पे क्लिक करने के बाद टाइप नेम फोन नंबर, यहाँ पे आपको सिंपल टाइप करना one two one. One two one type करने के बाद send to one two one पे क्लिक कर दें। Send to one two one पे क्लिक करने के बाद ऑटोमेटिक ये मैसेज आ जाएगा। आपको करना क्या, ये सारे मैसेज को डिलीट करना है, ठीक है। यहाँ पे आपको स्मॉल लेटर में टाइप करना है W W W dot YouTube dot com. Display पे आप देख सकते हैं बिल्कुल सेम टाइप करिएगा, ठीक है। ये मैंने टाइप किया, उसके बाद मैं एस एम एस पे क्लिक कर दूंगा। एस एम एस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको यूट्यूब का एक लिंक दिखेगा, आप सिंपल इस लिंक पे क्लिक करें तो आपके डिवाइस में यूट्यूब का एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। आप देख सकते हैं यूट्यूब का एप्लीकेशन ओपन हो गया। ऊपर की तरफ अकाउंट का ऑप्शन है, इस पे क्लिक करिए। उसके बाद आपको क्लिक करना है सेटिंग पे। सेटिंग के बाद अबाउट पे क्लिक करिए। अबाउट के बाद यूट्यूब टर्म ऑफ सर्विसेज पे क्लिक करिए। तो इससे क्या होगा, आपके डिवाइस में वीवो का जो इंटरनेट ब्राउजर है वो ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए ऊपर का एरिया, इसे बोलते हैं एड्रेस बॉक्स। एड्रेस बॉक्स पे क्लिक करें। यहाँ पे आपको सिंपल टाइप करना वी एन रोम। डिस्प्ले पे आप देख सकते हैं वी एन रोम टाइप करने के बाद यहाँ से आप सर्च कर लें, आपको एक वेबसाइट दिखेगी bypass गूगल अकाउंट 2023। आप इस पर क्लिक करें तो आपके डिवाइस में वी एन रोम की मेन वेबसाइट ओपन हो जाएगी। अब देखिए दोस्तों, यहां से नीचे आइए, first second third open setting का ऑप्शन है, आप ओपन सेटिंग पे क्लिक करें, यहां से ओपन कर दें तो आप देखेंगे आपके डिवाइस की मेन सेटिंग यहां पे ओपन हो जाएगी। ये देखिए डिवाइस की मेन सेटिंग ओपन हो गई। अबाउट डिवाइस पे क्लिक करता हूं, मॉडल नंबर आप देख सकते हैं oppo A17। ओके, अब बैक आते हैं। बैक आने के बाद नीचे ऊपर आइए, ऊपर यहां एक ऑप्शन मिलेगा home screen and lock screen, आप इस पर क्लिक करिए। ओके, उसके बाद होम स्क्रीन लेआउट का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करें तो आप देखेंगे आपके डिवाइस का जो होम स्क्रीन है यहाँ पे ओपन हो जाएगा, आप देख सकते हैं, ठीक है। और अब देखिए दोस्तों, अभी मैं बता दूं ये डिवाइस का सिर्फ और सिर्फ होम स्क्रीन ओपन हुआ है, अभी आपकी डिवाइस अनलॉक नहीं हुई है, ठीक है। जब आपकी डिवाइस अनलॉक हो जाएगी तो ऊपर की तरफ से ये जो नोटिफिकेशन पैनल है ये प्रॉपर वर्क करने लगेगा। ओके, और अब दोस्तों इस डिवाइस को मैं थोड़ा सा साइड में रख लेता हूं। और अब दोस्तों आपके पास होना चाहिए कोई अनदर एंड्रॉयड डिवाइस, किसी भी ब्रांड की एक दूसरी एंड्रॉयड डिवाइस आप ले लें। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक दूसरी एंड्रॉयड डिवाइस ली है। अब ध्यान से देखिए करना क्या है। अब दोस्तों इस डिवाइस में आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है क्लोन फोन, ठीक है। तो यहां से मैं सिंपल करूंगा क्या, प्ले स्टोर ओपन करूंगा। तो कहां गया प्ले स्टोर, मैं प्ले स्टोर ओपन कर लूंगा, ये रहा, मैं प्ले स्टोर ओपन करूंगा, यहां सर्च पे क्लिक करूंगा, यहां पे मैं सिंपल टाइप करूंगा क्लोन फोन, ठीक है। क्लोन फोन टाइप करके सर्च करेंगे तो ये देखिए ये वाला application clone phone one plus app, आप इस पर क्लिक करिए और सिंपल इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करिए। ओके, अब देखिए दोस्तों इस डिवाइस में क्लोन फोन पहले से इंस्टॉल है। यहाँ पे टूल्स दिख रहा है ना, आप टूल्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ देखिए क्लोन फोन दिख रहा है। अगर यहाँ पे नहीं दिखता है तो ऐसे मेन्यू ओपन करिए, यहाँ पे देखिए क्लोन फोन दिख रहा है, आप क्लोन फोन ओपन कर लीजिए, ठीक है। यहाँ पे भी देखिए क्लोन फोन इंस्टॉल हो गया, इसे भी ओपन करिए, ठीक है। यहाँ से आप एग्री कर लीजिए, ठीक है। अब ये देखिए दोनों डिवाइस में क्लोन फोन एप्लीकेशन ओपन हो गया। ध्यान दीजिए ये जो डिवाइस है ये लॉक डिवाइस है और ये मैंने ओल्ड दूसरी डिवाइस ली है, ठीक है। तो यहां पे देखिए यहां पे कुछ परमिशन है, उसे अलाउ करना है, सेटिंग पे क्लिक करिए।
ऑन करिए, बैक आइए, फिर से सेटिंग पे क्लिक करिए, ऑन करिए, बैक आइए, ठीक है। This is the new device, इस पे क्लिक करिए, यहां से अदर एंड्रॉयड पे क्लिक करिए, यहां पे देखेंगे क्यूआर कोड आ जाएगा, आ गया। अब ये देखिए ये ओल्ड डिवाइस है, this is the old device, इस पे क्लिक करिए, यहाँ पे भी कुछ परमिशन है, आपको ऑन करना होगा। तो वीडियो को फॉलो करके सारे परमिशंस को, जो भी परमिशंस आए, अगर परमिशन ऑफ है तो उसे ऑन करिए और सारे परमिशन को अलाउ करिए। यहाँ पे स्कैनर आ गया। अब इस क्यूआर कोड को सिंपल स्कैन कर लेंगे, तो यहाँ से मैंने इसे स्कैन किया। जैसे ही स्कैन करेंगे दोनों डिवाइस आपस में कनेक्ट हो जाएगी। कुछ सेकंड वेट करिए, कनेक्टिंग प्रोसेस हो रहा है, दोनों डिवाइस आपस में कनेक्ट हो जाएगी। ये देखिए preparing data, okay, data reading complete हो गया। अब देखिए यहां पे सारा चेक है ना, आपको अनचेक करना है। अनचेक करने के लिए ऊपर की तरफ जो बॉक्स है आप इसे एक बार चेक करिए, ओके, और उसे अनचेक करिए। ये देखिए सारा अनचेक हो गया। उसके बाद नीचे आ जाइए, नीचे दिखेगा ऐप्स, ऐप्स पे क्लिक करिए तो आप देखेंगे आपके डिवाइस में जो भी एप्लीकेशन की लिस्ट है सारे एप्लीकेशन की लिस्ट आपके सामने आ जाएगी। किसी एक एप्लीकेशन को सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो चलिए मैं किसी एक एप्लीकेशन को सेलेक्ट करता हूं, ऊपर से सिंपल ओके कर दूंगा, यहां से स्टार्ट मिग्रेशन कर दूंगा, यहां से कंटिन्यू कर दूंगा, ठीक है। यहां पे मैंने पासवर्ड डाल रखा है, पासवर्ड वेरीफाई करूंगा तो ये देखिए ये एप्लीकेशन इस डिवाइस में सेंड हो रहा है। ये देखिए सेंडिंग और ये देखिए रिसीविंग, सेंड हो जाएगा। ये देखिए ट्रांसफर कंप्लीट, सेंड हो गया। यहां से हम डन पे क्लिक करेंगे। अब इस डिवाइस का वर्क फिनिश, तो इसे मैं साइड में रख लेता हूं, ठीक है। और ये देखिए दोस्तों एक एप्लीकेशन जो मैंने सेंड किया वो सेंड हो गया। अब यहां से मैं डन पे क्लिक करूंगा और बस अब आपके डिवाइस का FRP bypass हो गया। कंप्लीट सेटअप करके दिखा देता हूं। बटन गेस्चर कोई एक सेलेक्ट करें, उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करें, यहां से इस ऑप्शन को आप सिंपल स्किप कर दें, डन पे क्लिक करें, ओके, इस ऑप्शन को आप सिंपल यहां से ऊपर से स्किप कर दें, वेलकम आ गया और नीचे की तरफ दिखा गेट स्टार्टेड, आप इस पे क्लिक करें और बस आपकी डिवाइस oppo a17 का FRP यानी कि Google account lock, Gmail ID lock पूरी तरह से bypass हो गया, डिवाइस आपकी कंप्लीटली अनलॉक हो गई। अब देखिए दोस्तों, अब मैं आपको दिखा दूं, यहाँ पे देखिए नोटिफिकेशन पैनल जो वर्क नहीं कर रहा था ना, ये देखिए प्रॉपर वर्क करने लगा। ओके, तो दोस्तों ये पूरा फुल प्रोसेस था oppo a17 का FRP bypass करने का। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगती है तो एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा, प्लीज वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और ऐसे ही शानदार इंटरेस्टिंग वीडियोस की कंटिन्यू नोटिफिकेशन पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करें। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much.